Pregnancy में बहुत सारी हेल्दी चीज़ें खानी चाहिए, जिससे बच्चा मजबूत बने, तंदुरुस्त बने। लेकिन कुछ ऐसी कॉमन चीज़ें हैं जैसे कि मूली, आप खाते भी होंगे तो आपको उसके खाने का तरीका, इसके लाभ और होने वाले खतरे से बचने के उपाय जानना बहुत ज़रूरी है। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का YouTube mom चैनल में। यहाँ हम बात करते हैं pregnancy care की। ट्यूसडे को हम स्पेशली पोस्टपार्टम केयर पर बात करते हैं। तो आशा करती हूँ आपने YouTube mom चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी में मूली खाने से रिलेटेड अगर आपको कंफ्यूजन है तो चलिए हम इस विषय को समझते हैं। प्रेगनेंसी में वो सारी सब्जियां जो कि धरती के नीचे जड़ के तरीके से उगती हैं, बहुत फायदेमंद होती हैं। अगर हम चुकंदर कहें, शकरकंद कहें, तो ये सारी चीज़ें बहुत ही पोषक होती हैं, फॉलेट से भरपूर होती हैं और ये बहुत फ़ायदेमंद होती हैं। कॉन्स्टिपेशन के लिए तो इन्हें हमें ज़रूर खाना चाहिए, जिससे कि कॉन्स्टिपेशन हमें कभी ना हो। मूली में calcium, iron, folate, potassium, magnesium बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं, इसलिए मूली को जब भी खाना खाते हैं तो सलाद के फॉर्म में आप ज़रूर खाएं। लेकिन स्टडीज़ इससे संबंधित कुछ रिस्क के बारे में भी बताती हैं जो कि आपने सोचा भी नहीं होगा। जो भी सब्जियां ज़मीन के अंदर उगाई जाती हैं वो मिट्टी के अंदर होती हैं और उसके अंदर, सब्जी के अंदर जो बारीक बारीक रेशे होते हैं, पोर्स होते हैं, उसमें बैक्टीरिया और जर्म्स इकट्ठा हो जाते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से गाजर, मूली जिसमें कि बारीक बारीक रेशे होते हैं, उनके अंदर बहुत सारे जर्म्स होते हैं, वो खतरनाक भी हो सकते हैं, जैसे साल्मोनेला, ई कोलाई और टॉक्सोप्लाज्मोसिस। और ये मिसकैरेज का भी कारण बन सकते हैं और आपके पेट को बुरी तरीके से डिस्टर्ब कर सकते हैं। तो ऐसे में आपको बहुत लंबे समय तक डायरिया रह सकता है। तो जब भी आप कोई रूट वाली वेजिटेबल खाते हैं तो उसको बहुत अच्छे से धोएं, पहला स्टेप। उसके बाद पीलर से उसका एक लेयर पील हटाते हैं, हटाने के बाद में ही उसको रॉ फॉर्म में खाएं। लेकिन रॉ फॉर्म में खाना फिर भी बहुत सेफ नहीं है, इसके लिए आप उनको कोशिश करें कुक करके खाने की। कुक करके खाने से आप पूरी तरह उसको सुरक्षित कर देते हैं और निश्चिंत होकर उसका सेवन कर सकते हैं। तो मूली प्रेगनेंसी में सभी महिलाओं को यूज़ करनी चाहिए, केवल उन्हें बचना चाहिए जिनका डाइजेशन पुअर है, पहले से बिफोर प्रेगनेंसी जिनका डाइजेशन अच्छा नहीं था उनको मूली से बचना चाहिए, या फिर जिनको गैस बहुत ज़्यादा बनती है उनको मूली खाने से बचना चाहिए। Thanks for watching.